जय किसान दोस्तों, आपका चैनल में स्वागत है। दोस्तों, खेती किसानी के अंतर्गत केवल सब्जियों की खेती करना भी खास फायदे का सौदा रहता है। कम भूमि वाले किसानों के लिए तो सब्जियों की खेती और भी अधिक लाभप्रद होती है, क्योंकि इसमें देखभाल अच्छी हो सकती है, इसलिए पैदावार भी अच्छी हो सकती है। तो आइए जानते हैं कम लागत में अधिक मुनाफा वाली सब्जी की खेती के बारे में। ये कौन सी सब्जी की खेती है जिसमें आप अधिक मुनाफा ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों, जानने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अवश्य कर दें। साथ साथ दोस्तों, बेल आइकन की घंटी को जरूर दबाएं और दोस्तों लाइक व शेयर भी करें। तो दोस्तों, कम लागत में अधिक मुनाफा वाली ऐसी कौन सी सब्जी की खेती है जिससे हमारे किसान भाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम गर्मियों के मौसम में उगाई जाने वाली भिंडी की फसल के बारे में संपूर्ण जानकारी जानेंगे, क्योंकि जानकारी होगी तो आप इस खेती से अच्छी कमाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसमें हम कई बिंदुओं पर जानेंगे, जैसे कि सबसे पहले हम जानेंगे कहां-कहां भिंडी की खेती होती है अपने देश में, भिंडी के लिए किस प्रकार की ज़मीन की ज़रूरत होती है, बुआई और कितनी दूरी इसमें रखें, खाद और उर्वरक की उचित मात्रा इसमें क्या होनी चाहिए, निराई और गुड़ाई कब करें, सिंचाई कब और कैसे करें, bhidi ki unnat kismen क्या हैं और एक एकड़ में दोस्तों कितनी कमाई होती है। तो इन बिंदुओं पर हम लोग जानेंगे। तो सबसे पहले हम जानते हैं अपने देश में कहां-कहां ज़्यादा भिंडी की खेती होती है। दोस्तों, भिंडी की फसल के प्रमुख राज्यों में जो है आपका झारखंड, मध्य प्रदेश, गुजरात, पंजाब, उत्तर प्रदेश, असम, महाराष्ट्र आदि है। इसके अलावा जो है हरियाणा एवं राजस्थान में भी भिंडी की खेती खूब की जाने लगी है। अब हम इसकी खेती के बारे में जानते हैं कि इसमें किस प्रकार की ज़मीन की ज़रूरत होती है। तो भिंडी की फसल की बुआई करने से पहले आपको उस ज़मीन को तैयार करना चाहिए जहां आप ये फसल करना चाहते हैं। ये फसल गर्मी और सर्दी दोनों ऋतुओं में होती है, लेकिन गर्मी की भिंडी अधिक मुनाफा देने वाली होती है, क्योंकि अक्सर सीजन की सब्जियों की डिमांड ज़्यादा रहती है। यहाँ बता दें कि भिंडी को उत्तम जल निकास वाली ज़मीन पर उगाया जाना चाहिए और इसके लिए भूमि का पीएच मान सात से लेकर सात दशमलव आठ होना अच्छा रहता है। और भिंडी की बुआई का समय यूँ तो फरवरी से ही शुरू हो जाता है, लेकिन ये मार्च के अंतिम दौर तक चलता है। इसके बाद जून या जुलाई में वर्षाकालीन भिंडी की बुआई होती है। दोस्तों, कैसे करें भिंडी की बुआई और इसमें कितनी रखें दूरी। तो दोस्तों, भिंडी की बुआई करने से पहले ये भली भांति जान लें, यदि सही तरीके से भिंडी की बुआई की जाए तो पौधों में फलत अच्छा होता है और कतार से कतार की दूरी कम से कम जो है 40 से 45 सेंटीमीटर होनी चाहिए। सिंचित अवस्था में ढाई से लेकर तीन किलोग्राम और असिंचित अवस्था में जो है पाँच से लेकर सात किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बीज की आवश्यकता होती है। संकर किस्मों के लिए पाँच किलोग्राम बीज पर्याप्त रहता है। बीज तीन सेंटीमीटर ज़्यादा गहराई में नहीं डालें। वहीं बुआई से पहले भिंडी के बीजों को जो है उपचारित करना चाहिए। पूरे खेत को उचित प्रकार की पट्टियों में बांट लें, जिससे कि सिंचाई करने में सुविधा हो। अब दोस्तों, भिंडी की खेती में खाद और उर्वरक की उचित मात्रा क्या होनी चाहिए? तो दोस्तों, भिंडी की फसल में अच्छा उत्पादन लेने के लिए प्रति हेक्टेयर क्षेत्र में लगभग जो है 15 से 20 टन गोबर की खाद एवं नाइट्रोजन एवं सुपर और पोटास की मात्रा जो है 80 किलोग्राम 60 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से मिट्टी में देना चाहिए। निराई और गुड़ाई कब कब करनी चाहिए दोस्तों? तो भिंडी की खेती के लिए ये ज़रूरी है कि इसमें समय समय पर निराई और गुड़ाई की जाए। खेत को खरपतवार से मुक्त रखें। बुआई से 15 से 20 दिन बाद प्रथम निराई एवं गुड़ाई करनी चाहिए। अब रही सिंचाई कब और कैसे करें। भिंडी की खेती में सिंचाई मार्च में बुआई से जो है 10 से 15 दिन बाद करनी चाहिए और इसके बाद अप्रैल में 7 से 8 दिन अंतराल पर एवं मई जून में जो है 4 से 5 दिन के अंतराल पर करनी होती है। और बरसात के दिनों में सिंचाई की ज़रूरत नहीं होती है और ध्यान रखें कि खेत में पानी जमा नहीं होना चाहिए। अब दोस्तों हम जान लेते हैं कि भिंडी की कुछ उन्नत किस्मों के बारे में। तो ये किस्में जो हैं कुछ प्रमुख जो हैं वो हैं जैसे कि पूसा ए फोर, परभनी क्रांति, पंजाब सात, अर्का अभय, अर्का अनामिका, वर्षा उपहार, हिसार उन्नत, वी आर ओ सिक्स। अब दोस्तों भिंडी की खेती में एक एकड़ में कितनी कमाई हो सकती है? तो दोस्तों अगर सही तरीके से उन्नत किस्म के बीजों के साथ भिंडी की खेती की जाए तो एक एकड़ में पाँच लाख रुपए तक की आमदनी हो सकती है और इसमें अगर लागत निकाल दें तो कम से कम साढ़े तीन लाख रुपए की बचत होती है। भिंडी की मांग हर मंडी में रहती है और सीजन में इसके अच्छे भाव भी रहते हैं। तो दोस्तों ये तो रही भिंडी की खेती के बारे में जानकारी। लेकिन दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ दोस्तों लाइक और शेयर भी करें। जय किसान दोस्तों।